Hello champions, welcome to fantasy CricBall. Women Big Bash League 2023 में खेला जाने वाला मैच नंबर 48 जो कि खेला जाने वाला है Sydney Thunders versus Adelaide Striker के बीच में। ये तगड़ा मुकाबला 21 नवंबर को साढ़े नौ बजे सुबह में सिडनी में शेड्यूल्ड है। तो कैसी होने वाली है पिच, किसको फेवर करने वाली है इस मैच में, कौन सी खिलाड़ी आपको दिलाने वाला है ज्यादा पॉइंट। गाइज ये वीडियो अगर हम बात करें स्पेशली आपके डिमांड पे लाई गई है क्योंकि वर्ल्ड कप पूरा हो चुका है, लास्ट मैच हम हारे जरूर है, लेकिन गाइज आप यहाँ पर ना इंडिया की जीत को एंजॉय करो क्योंकि ओवरऑल अगर आप पूरे वर्ल्ड कप में देखोगे ना तो इंडिया ने पूरे वर्ल्ड कप में डोमिनेट किया था और सबसे अच्छी परफॉर्मेंस दी थी। ठीक है, लास्ट मैच हम हारे लेकिन आप देखो ऑलमोस्ट सारे अवार्ड तो हमारे ही प्लेयर लेके गए थे। तो गाइस दो चीज अब हो गई है, उस आगे बढ़ेंगे। स्पोर्ट्स है, एक टीम हारेगी एक टीम जीतेगी, हार जीत चलती रहेगी। हर एक दिन एक नए दिन से शुरुआत होती है। जैसे कि अभी हम बात करेंगे विमेन बिग बैश लीग की, इसके बाद हमारा India Australia T twenty series, फिर Big Bash League men's start हो जाएगा। तो सारी वीडियो आपको मिलती जाएगी। और देखो मैंने सोचा था एक दो दिन रेस्ट ले लूंगी, लेकिन आपने रेस्ट लेने नहीं दिया, आपने बोला कि वीडियो चाहिए तो मैं सोची चलो बना ही देते हैं। फिर ये मैच क्योंकि गाइस मॉर्निंग में, इसलिए वीडियो अभी नाइट में ही आ गई है, तो सब लोग वीडियो देख लेना, बहुत ही धमाकेदार वीडियो होने वाली है क्योंकि यहाँ पर आपको जैकपॉट वीडियो मिलने वाली है। और आपको पता है क्रिक बॉल का रिकॉर्ड विमेंस मैच में अल्टीमेट रहता है। हमारे जैसा टीम, हमारे जैसा स्टैट्स कोई आपको नहीं देने वाला है। एक एक प्लेयर के बारे में एग्जैक्ट जानकारी, विमेंस मैच की हिस्ट्री है हमारे चैनल की कि हमने कहां से कहां तक चीजें ले गई है और कितनी विनिंग आपको कराई है। लास्ट सीजन विमेंस की बात कर लो आप, एशिया कप की, विमेंस वर्ल्ड कप की, विमेंस आईपीएल की, सब में क्लीन स्वीप। तो अभी तो यहाँ पहले मैच की वीडियो मैं आपको दे रही हूँ और कल से धमाका आप देखना कि कितना बड़ा होने वाला है। और दूसरा मैच भी होगा एक चालीस पे होने वाला है, सिडनी सिक्सर ब्रिस्बेन हीट उस मैच को खेलेगी, उसकी भी टीम आपको मिलेगी गाइस, लेकिन फाइनल टीम आपको Telegram पे मिलेगी, इसलिए सब लोग पहले Telegram ज्वाइन कर लो क्योंकि गाइस वहां पर आपको हर एक मैच की अपडेट और कोई भी कौन सा मैच होने वाला है, कौन सा मैच इंपॉर्टेंट है, कहाँ आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, कहाँ ज्यादा प्रॉफिट आने के चांसेस, सारी बातें आपको मिलती है। और Telegram की लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन के साथ साथ कमेंट बॉक्स में पिन है, तो फटाफट जाके सब लोग Telegram पे जुड़ जाना है। गाइस इस मैच की ग्रैंड लीग टीम क्या रहने वाली है, वेन्यू स्टैट्स के साथ सारे खिलाड़ियों की रीसेंट परफॉर्मेंस, क्योंकि विमेंस के मैच में बहुत सारे एक दो ऐसे खिलाड़ी हैं जिनके बारे में आपको प्रॉपर इंफॉर्मेशन नहीं है। बॉलिंग ऑर्डर क्या रहेगी, head to head record, grand league picks और ट्रम्प कार्ड प्लेयर, इस मैच में कौन सी खिलाड़ी आपको दिलाने वाली है सबसे ज्यादा पॉइंट। बात कर ले अटापट्टू और मैग्रा में किसको सीवीसी क्रिएट करना है, एल स्मिथ मेगन शूट में कौन ज्यादा विकेट निकाल के देने वाला है। लिचफील्ड की बात कर ले, Heather Knight, M Kapp, Danielle Gibson, इतने सारे ऑप्शन आपको मैंने दिए हैं। ये ऑलमोस्ट आठ जो प्लेयर मैंने बताया ना, इनको अपने टीम में क्यों रखना है और इसके अलावा वो तीन फिक्स और की प्लेयर इस मैच के ग्रैंड लीग में कौन रहने वाले हैं, सारी बातें करेंगे, तो वीडियो में बने रहेगा गाइस। लेकिन सबसे पहले चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करो। एक छोटा लाइक इतनी मेहनत के लिए बनता है, फटाक से वीडियो को लाइक कर दो, एक सेकंड लगता है गाइस। देखो नीचे ऑप्शन दिख रहा होगा सब्सक्राइब बटन का, पहले चैनल को सब्सक्राइब करना है, उसके जस्ट ऊपर ऑप्शन दिखेगा मोर का मोर पे क्लिक करते आपके फोन में ओपन होगा ये पेज। यहाँ पर दिखेगी Telegram की लिंक, लिंक पे क्लिक करते ही आपके फोन में ओपन हो जाएगा Telegram चैनल, यहाँ से कर लेना आपको ज्वाइन। गाइस ये मैं क्यों कह रही हूँ, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया कि सारी अपडेट तो आपको Telegram पे मिलेगी मिलेगी, इसके अलावा क्या फायदा मिलने वाला है ना, आपको हर एक दिन गिव अवे मिलता है क्रिक बॉल फैमिली की तरफ से। हर एक दिन आपके लिए गिव अवे स्पेशल होता है। यहाँ भी आपसे मैं दो इजी क्वेश्चन पूछूंगी, दोनों क्वेश्चन का जवाब आपको सही देना है और आप डेली गिव अवे विन कर सकते हो। सिर्फ आपको Telegram का मेंबर होना जरूरी है और वीडियो पूरी देखनी पड़ेगी। तो चलिए आगे बात कर लेते हैं वेन्यू की। ये मुकाबला guys cricket central Sydney Olympic Park में होने वाला है। काफी ज्यादा बैलेंस पिच आप यहाँ पर देख सकते हो कि फर्स्ट इनिंग में स्कोर यहाँ पर अच्छा रहता है, काफी बैटिंग करना डिसेंट असिस्टेंट, बैटिंग बॉलिंग दोनों के लिए काफी अच्छा है यहाँ पर, लेकिन स्पिनर को ज्यादा मदद मिलती है एज कंपेयर टू यहाँ पर पेसर। टोटल जो विमेन्स के मैच यहाँ पर खेले गए हैं, ग्यारह मैच खेले गए हैं। चेस करने वाली टीम ने अभी तक ज्यादा मैचेस जीते हैं। एवरेज स्कोर 132 है, highest score Sydney Sixer women's ने बनाया एक सौ बहत्तर पे छह है। लोएस्ट स्कोर की बात करें तो यहाँ पर होबर्ट वुमेन्स ने बनाया, होबर्ट हरिकेन ने 98 पे पूरी टीम। अगर बात करें स्कोरिंग पैटर्न की तो 11 में से जो 8 मैच हुए ना वो आप देखो 200 से नीचे का मैच हुआ है, तो बहुत ज्यादा स्कोर यहाँ नहीं बनता है। हालांकि ये दोनों टीमें बहुत ज्यादा स्ट्रांग है इस विमेन बिग बैश लीग की दोनों टीमें, चाहे बात करें सिडनी थंडर, एडिलेड स्ट्राइकर, दोनों ही टॉप की टीमें हैं। पेसर वर्सेस स्पिन में मैंने आपको पहले ही बताया कि स्पिनर को ज्यादा मदद मिलने वाली है। आगे बात करेंगे गाइस, जो लास्ट मैच इस पिच पे खेला गया था Perth Scorcher women's versus Sydney Thunders women's के बीच में ही खेला गया था, जिसको सिडनी थंडर वुमेन्स ने जीता था। नौ विकेटें गिरी थी, जिसमें से मात्र दो विकेटें मिली थी आपके पेसर को। वहीं बात करें स्पिनर को तो छह विकेट निकाल के दिया था आपके स्पिनर ने, ठीक है। तो गाइस आंकड़े आपके सामने और सिडनी थंडर ने अपना यहाँ पर मैच जीता भी, आप देख सकते हो कि सोलहवें ओवर में तो काफी अच्छे स्टैट्स आने वाला है। अब बात करेंगे दोनों टीम की क्या होगी प्लेइंग इलेवन, क्या चेंजेस हो सकते हैं। इसके अलावा इन सारे खिलाड़ियों के आखिरी पांच मुकाबले के स्टैट्स, ग्रैंड लीग में रिस्की पिक कौन होंगे, स्मॉल लीग के सेफ खिलाड़ी कौन सी खिलाड़ी कब बॉल डालने वाली है, power play, death, middle over, कि वो कौन सा खिलाड़ी यहाँ पर अपने पूरे ओवर कराएगी। तो ये सारी बातें हम आपको बहुत सारी डिटेल में बताएंगे गाइस। अगर सिडनी थंडर की बात करूँ तो ये सीजन भी काफी अच्छा रहा है, अभी तक ऑलमोस्ट ग्यारह मैच खेल चुकी है, जिसमें से सात मुकाबले जीती, एक मुकाबला तो हुआ ही नहीं था वो तो। बाकी के गाइस देखो आंकड़े अच्छे हैं, यहाँ पर ओपन करने आएंगी अटापट्टू, बहुत ही हर बैटिंग बॉलिंग और बैटिंग से तो जबरदस्त परफॉर्मेंस दे रही है, बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दे रही है। उनका साथ देते हुए देखेंगे ताइला विल्सन, फिर नजर आएंगे लिचफील्ड, ये भी बेस्ट है। हैदर नाइट जो कि आपको यहाँ पर बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट दिलाएंगे। एम का भी काफी इंपॉर्टेंट प्लेयर है। इसके अलावा नजर आएंगे लेरॉयड, यहाँ पर देखो जो जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है मैं यहाँ पर पॉइंट आउट भी कर देती हूँ। ओलिविया पॉटर, एच जॉनसन, ये आपकी ग्रैंड लीग पिक बन सकती है, स्मॉल लीग के साथ नहीं जाना है। यहाँ पर डार्लिंगटन भी काफी अच्छी बॉलिंग कर रही हैं, समांता बेट्स, और इसके बाद एल स्मिथ। एल स्मिथ गेंदबाजी से सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर रहती हैं सिडनी थंडर्स की तरफ से। हर मैच में आपको विकेट निकाल के देंगे। अगर सिडनी थंडर्स पहले बॉलिंग करने आती है तो वहां पर किसी भी कंडीशन में आप एल स्मिथ को ड्रॉप नहीं कर सकते हो। हाँ, अगर यहाँ पर बात करूँ सेकेंड बॉलिंग आती है तो आप ड्रॉप कर सकते हो। दोनों कंडीशन मैंने आपको बताया और कौन कौन से प्लेयर को ड्रॉप बिल्कुल नहीं करना है वो भी आपके सामने। तो गाइज यहाँ पर सारे खिलाड़ियों के स्टैट्स देख लेते हैं। सबसे पहले बात करेंगे अटापट्टू की, left handed batting, right arm off spin, सत्रह रन जीरो विकेट, एक विकेट, तिरालीस रन एक विकेट, बहत्तर रन दो विकेट। आप देखो हर मैच में पॉइंट दिला रही है, आखिरी के तीनों मैच में और लास्ट के दो मैच में बड़े बड़े स्कोर आए। कैप्टेंसी की सबसे पहली दावेदार हमारे स्मॉल लीग की टीम की रहने वाली है। ताइला विल्सन की बात करेंगे, right handed batting wicket keeping, अभी तक देखो एक भी मैच में स्कोर नहीं आया है तो मैं इनके साथ नहीं जाऊंगी, आपको भी यही कहूंगी। लेकिन लिचफील्ड को जरूर रखना टीम में अगर ये टीम फर्स्ट बैटिंग करने आती है। लास्ट दो मैच से फ्लॉप है, इस मैच में काफी चांसेस है चलने का और कंफर्म पिक रहेंगी Heather Knight. Right handed batting अड़तीस रन, पैंतालीस रन, आठ रन, लास्ट मैच में बत्तीस रन एक विकेट मारता है। एम काप की बात करेंगे, right handed batting, right arm medium ball. देखो गाइस लास्ट अगर आप देखोगे ना तीन मैच से एम काप ने कुछ किया नहीं है। ये एक आपको संदेशा है कि इस मैच की ग्रैंड लीग पिक यहाँ पर एम काप बन सकती हैं। इसके अलावा लेआउट की बात कर लेते हैं, आप देख सकते हो स्टैट्स कुछ भी खास नहीं है, बैटिंग बहुत नीचे आती है और चलती भी कुछ खास नहीं है। सारे खिलाड़ियों की पॉटर की भी कुछ खास नहीं है, एस जॉनसन की लेकिन स्टैट्स अच्छा है, right handed batting, right arm medium fast bowling, एक विकेट, चौंतीस run, zero wicket, last match में एक विकेट मिली थी। हना डार्लिंगटन की बात करेंगे, राइट आर्म मीडियम बॉलिंग कराती है, पांच विकेट, दो विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट। इसके बाद बात कर लेते हैं एस बेट्स की, लेफ्ट आर्म ऑफ स्पिन, एक wicket, zero wicket, zero wicket, last match में एक विकेट मिली थी। सबसे सफल गेंदबाज अपने टीम की Lauren Smith, right arm off spin bowling कराती है, एक विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, दो विकेट। आप देख सकते हो गाइस सारे यहाँ पर आपकी जो सेफ खिलाड़ी होने वाली है वो रहने वाली है अटापट्टू, लिचफील्ड, लिचफील्ड, इसके अलावा हेदर नाइट, एम काप और यहाँ पर एल स्मिथ। ये जो पांच खिलाड़ी है एकदम सेफ है। अगर यहाँ आपको रिस्क लेना, अगर रिस्क लेना है तो आप डार्लिंगटन पे रिस्क ले सकते हो, इसके अलावा आप रिस्क ले सकते हो यहाँ पर गाइस एस जॉनसन पे रिस्क ले सकते हो। एम काप के साथ अगर आप कैप्टन जाते हो तो ये भी एक बहुत रिस्की पिक इस मैच में रहने वाला है। तो गाइस यहाँ पर एक्स्ट्रा प्लेयर के भी स्टैट्स आप देख सकते हो। आगे हम बात करेंगे, अगर हम बॉलिंग ऑर्डर की बात करें तो पावर प्ले में बॉल डालेंगे अटापट्टू और डेथ में यहाँ पर पावर प्ले में एम काप, एल स्मिथ, डार्लिंगटन, ये चारों खिलाड़ी आपके पावर प्ले में बॉल डालेंगे, जिसमें से अगर मैं बताऊं यहाँ पर अटापट्टू अपने पूरे चार ओवर डालेंगी और एल स्मिथ, ये दो खिलाड़ी अपने पूरे चार ओवर कराने वाली हैं। एस बेट्स के भी चार ओवर होंगे, यहाँ पर ओवर जो कटेंगे एक आध ओवर, एम काप देखो दो से तीन ओवर डालेंगी, हना डार्लिंगटन दो से तीन ओवर डालेंगी। इसके अलावा मिडिल ओवर में Athapaththu, Heather Knight, Johnson, L Smith, S Bates और यहाँ पर डार्लिंगटन। डेथ में बॉल डालेंगे अटापट्टू, एम काप, एस बेट्स और डार्लिंगटन। तो गाइस देखो यहाँ पर एक ओवर, एक ओवर जो डालने वाली खिलाड़ी है वो यहाँ पर एस जॉनसन और हेदर नाइट है। ये दोनों खिलाड़ी एक से दो ओवर, उससे ज्यादा नहीं डालेंगी। बाकी आपके दो से तीन ओवर डालने वाली खिलाड़ी जो जो रहने वाली है वो यहाँ पर आपके पास डार्लिंगटन रहने वाली है और एम काप होने वाली है, ठीक है। तो मैंने आपको बता दिया कि दो से तीन खिलाड़ी जो पूरे ओवर डालेंगे, जिसमें अट्टापट्टू, लॉरेन स्मिथ बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहेंगी। आगे बात करेंगे एडलेड स्ट्राइकर की। एडलेड स्ट्राइकर यहाँ पर सिडनी थंडर से भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है इस, अगर इस सीजन की बात करें, क्योंकि अभी तक 11 में से 8 मुकाबले जीती है, बहुत ही गजब की परफॉर्मेंस दे रही है और अभी लास्ट के तो सारे ही मैच जीत रही है ऑलमोस्ट। तो गाइस इस मैच में दबदबा बना रहेगा। यहाँ पर एडलेड स्ट्राइकर का ओपनिंग करने आएंगी के मैक, बहुत तेज खेलती है, वॉलवॉट भी किस तरह की बैटर है हम सबको पता है, जबरदस्त बैटिंग, ये ओपन बहुत दोनों ही जबरदस्त है। उसके बाद ताइला मैग्रा इस सीजन और ताइला मैग्रा नेक्स्ट लेवल, क्योंकि बैटिंग भी ऊपर आ रही है और बॉलिंग से भी जबरदस्त परफॉर्मेंस फिर देखने को मिलेंगी। पैटरसन, एम पेना, डैनियल गिब्सन भी बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगी। यहाँ पर जो जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है मैं आपको पॉइंट आउट कर देती हूँ। जॉर्जिया एडम्स यहाँ पर, ए वेलिंगटन गेंदबाजी से जबरदस्त, जे बसबी, मेगन शूट, मेगन शूट काफी इंपॉर्टेंट है और उसके बाद ए मुशंगवे। यहाँ पर गाइस देखो, यहाँ पर आप अनेशु के साथ जा सकते हो अगर ये टीम पहले बॉलिंग आती है, नहीं तो ड्रॉप किया जा सकता है, लेकिन मेगन शूट और वेलिंगटन को ड्रॉप नहीं कर सकते। ये दोनों खिलाड़ियों को आप ड्रॉप किए तो आप इस पूरे गेम को ड्रॉप कर सकते हो। तो आप यहाँ पर स्टैट्स देखो, क्योंकि मैं आगे आपको बताऊंगी इन सारे खिलाड़ियों के आखिरी पांच मुकाबले के स्टैट्स क्या है, जिसके बेसिस पे आपकी ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग की टीम क्रिएट करोगे, आप खुद बहुत अच्छी टीम बना पाओगे। आगे बात करेंगे के मैक राइट हैंडेड बैटिंग इकहत्तर, चौबीस, चौदह, छब्बीस, पैंतालीस। आप देखो ऑलमोस्ट पांच के पांचों मैच में एवरेज परफॉर्मेंस है। तो यहाँ पर के मैक एक अच्छी पिक नजर आ रही है। वॉलवॉट की बात करेंगे, राइट हैंडेड बैटिंग छह, अट्ठाईस, बारह, सैंतालीस, सात। लास्ट मैच फ्लॉप है, इस मैच में थर्टी प्लस स्कोर आएगा। फिर बात करेंगे ताइला मैग्रा right handed batting right arm medium fast bowling, एक विकेट, छब्बीस रन, एक विकेट, एक विकेट, लास्ट मैच में अड़तीस रन, दो विकेट। पैटरसन की बात करेंगे, right handed batting wicket keeping पैंतीस, छत्तीस, बारह, छत्तीस, बीस रन। पेना की बात करेंगे, ये जीएल पिक आपकी हो सकती है, right handed batting right arm leg spin छत्तीस, सत्तावन, आखिरी दो मैच से continuously flop. Gibson must pick होंगी स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों की, सोलह रन जीरो विकेट, सत्रह रन एक विकेट, चौंतीस रन पांच रन, लास्ट मैच में तीन विकेट मिली थी। जी एडम्स की बात करेंगे, राइट हैंडेड बैटिंग, आप देखो अभी तक परफॉर्मेंस आई नहीं है यहाँ पर। वेलिंगटन मस्ट पिक जो मैंने बताया, आप देख भी सकते हो, सिर्फ एक मैच छोड़ दो तो हर एक मैच में विकेट मिली है। बाजबी की बात करेंगे, यहाँ पर right arm off spin bowling, यहाँ पर जीरो विकेट, जीरो विकेट, एक wicket, zero wicket. Megan Schutt जो मस्ट पिक रहेंगी, right arm medium fast bowling कराती है, दो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, दो विकेट, लास्ट मैच में विकेट नहीं मिली थी, यहाँ दो विकेट कंफर्म है। मुशंगवे की बात करेंगे, राइट आर्म लेग स्पिन, एक जीरो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, दो विकेट, दो विकेट, एक विकेट, लास्ट के चारों मैच में विकेट मिली है। तो गाइज यहाँ पर आपकी अगर सेफ जाना चाहोगे तो आप के मैक, वॉलवॉट, यहाँ पर मैग्रा, इसके बाद डेनियल गिब्सन, वेलिंगटन और मेगन शूट, ये पांच छह खिलाड़ी सेफ ऑप्शन है। और इस मैच की ग्रैंड लीग की अगर आप रिस्की ऑप्शन मुझसे पूछोगे तो पेना मेरी पहली रिस्की ऑप्शन है, एडम्स मेरी रिस्की ऑप्शन है और मुशंगवे, ये तीन खिलाड़ी इस मैच के मेरे रिस्की पिक रहने वाले हैं। यहाँ पर एडिलेड की तरफ से, ठीक है। तो गाइस ये बात हुई है यहाँ पर प्लेयर स्टार्ट्स की। अगर बॉलिंग ऑर्डर की बात करें तो पावर प्ले में बॉल डालेंगी Wellington, Megan Schutt, Mushangwe, Adams and Danielle Gibson. Middle over में बॉल डालेंगी A Wellington, Tahlia McGrath, Mushangwe, G Adams, Busby and Danielle Gibson. Death में बॉल डालेंगी Megan Schutt, Mushangwe and Danielle Gibson. यहाँ पर अपने पूरे ओवर जो कंफर्म चार ओवर डालेंगी वो है मेगन शूट और डेनियल गिब्सन। ये दोनों ही खिलाड़ी कंफर्म अपने चार ओवर पूरे कराएंगे, तो इनको अपने टीम में जरूर रखना है। और दो से तीन ओवर वेलिंगटन के कम से कम तीन ओवर यहाँ होंगे, मुशंगवे के तीन ओवर कम से कम होंगे और मैग्रा, मैग्रा तीन से चार ओवर भी कर सकती हैं, ठीक है। तो ये आपके पास तीन ऑप्शन हो गया, जो ज्यादा पांच बॉलर मैंने आपको बताया जो ज्यादा ओवर डालेंगे। एक ओवर यहाँ पर पड़ सकता है एडम्स का जो ओवर बचेंगे और यहाँ पर बास्बी का, ठीक है। तो गाइज ये यहाँ पर से आप ऐसे देख सकते हो कौन कितने बॉल डाल सकता है, क्योंकि जो ज्यादा बॉल डालेगा विकेट भी तो वही लेगा। तो आगे बात कर लेते हैं यहाँ पर गाइस, अब बात हुई है प्लेयर परफॉर्मेंस की। एज ए टीम परफॉर्मेंस अगर हम देखें तो दोनों टीमों ने पंद्रह बार एक दूसरे का आमना सामना किया है, जिसमें से नौ बार एडिलेड स्ट्राइकर की टीम ने जीत हासिल की है। पलड़ा भारी एडिलेड स्ट्राइकर का। लास्ट मैच जो खेला गया था वो भी एडिलेड स्ट्राइकर ने जीता था इसी सीजन में। यहाँ पर मैच हुआ था अभी गाइस पंद्रह नवंबर को मैच खेला गया था, परफॉर्मेंस दिया था वहां पर अट्टापट्टू ने तैंतालीस रन बनाए थे, एलिस स्मिथ तीन विकेट मिली थी, अट्टापट्टू एक विकेट मिली थी। एम काप ने भी स्कोर ठीक ठाक किया था। सामने वाली टीम से बात करें तो वॉलवॉट ने अच्छी परफॉर्मेंस दी थी, बी पैटरसन ने अच्छी परफॉर्मेंस दी थी, मेगन शूट दो विकेट, मुशंगवे दो विकेट और यहाँ पर मैग्रा को मिली थी एक विकेट। इससे एक पहले वाले मैच की बात करेंगे, उससे उससे भी लास्ट सीजन जो खेला गया था एडिलेड स्ट्राइकर विमेंस ने वो भी मैच जीता था। वॉलवॉट ने वहां भी परफॉर्मेंस दी थी और आप देख लो वॉलवॉट कितनी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। मेगन शूट छह विकेट, यहाँ पर भी मेगन शूट दो विकेट, वेलिंगटन को यहाँ पर भी विकेट मिली है, उधर तो मिली नहीं है लेकिन यहाँ जरूर मिलेगी। सामने वाली टीम से बात करें तो डार्लिंगटन काफी इंपॉर्टेंट है, इस मैच में दो विकेट निकाल के दिया था। तो गाइस यहाँ से आप अपने कुछ की प्लेयर निकाल सकते हो जिनको आप मैक्सिमम अपने टीम में सेलेक्ट करके एक अच्छी से अच्छी टीम क्रिएट कर सकते हो। बात कर लेते हैं मैच प्रेडिक्शन की कि इस मैच में बाजी कौन मारने वाला है। और मेरी सोच, मेरा थॉट प्रोसेस ये कहता है कि एडिलेड स्ट्राइकर इस मैच को जीतेगी, ऐसा मुझे लगता है। आपको क्या लगता है आप कमेंट करके जरूर बताना कि इस मैच में बाजी कौन मारने वाला है। दोनों टीमों की रिसेंट फॉर्म की बात करें तो सिडनी थंडर्स आखिरी पांच में से तीन मैच जीती है, वहीं बात करें एडिलेड स्ट्राइकर की तो आखिरी पांच में से चार मैच जीते। पलड़ा भी हो चुका है भारी और मेरा प्रेडिक्शन भी जा चुका है एडिलेड स्ट्राइकर के साथ। लेकिन ये बात हुई है प्रेडिक्शन की इस मैच की बेस्ट फैंटेसी टीम क्या रहने वाली है। यहाँ पर जिस टीम के साथ आप काफी अच्छी विनिंग कर सकते हो, तो गाइस स्मॉल लीग की बेस्ट टीम रहेगी आपके पास। विकेट कीपर में पैटरसन, बैटिंग सेक्शन में हेदर नाइट, वॉलवॉट, के मैक और लिचफील्ड, ऑलराउंडर में आटापत्तू, के एम काप, मैग्रा और यहाँ पर डेनियल गिब्सन। बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो मेगन शूट और ए वेलिंगटन, बिल्कुल सेफ ऑप्शन ये हो गया आपका, ठीक है। यहाँ पर आप एक चेंज क्या कर सकते हो, यहाँ पर अगर ये आपकी थंडर अगर पहले बॉलिंग आती है तो आप के मैक को ड्रॉप करके आप यहाँ पर एल स्मिथ को जरूर ले लेना। लॉरेन स्मिथ आपके टीम में तब पक्का रहनी चाहिए। इस मैच के कैप्टन की सबसे सेफ ऑप्शन होंगी अटापट्टू। वीसी के लिए आप मैग्रा के साथ जा सकते हो, आप चाहो तो इसे वाइस से वर्षा भी कर सकते हो, ठीक है।
कैप्टन ऑफ़ मैग्रा वीसी आप अटापट्टू भी कर सकते हो। ये भी एक अच्छा ऑप्शन है। हालाँकि मैंने कैप्टन अटापट्टू बनाया क्योंकि रिसेंट फॉर्म उनकी ज़्यादा अच्छी मुझे नज़र आ रही है। बाकी इस मैच के हमारे ग्रैंड लीग पे पिक क्या होंगे वो तो बात हो गई स्मॉल लीग की। ग्रैंड लीग में McGrath, Megan Schutt, Heather Knight, Athapaththu, Danielle Gibson and M Kapp. Six fix player मेरे ये है गाइस जिनको आपको ग्रैंड लीग में ट्राई करना। और मैंने हमेशा कहा है विमेंस के मैच में बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिलता है। आपको ग्रैंड लीग विनिंग करनी है तो विमेंस मैच बहुत अच्छा ऑप्शन है, वहाँ पर आपको एक अच्छी रैंक लाने का। आपकी मैक्सिमम सात से आठ प्लेयर वही होते हैं जो हर मैच में परफॉर्म करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपके एक दो प्लेयर गेम चेंजिंग प्लेयर होते हैं। स्टैट्स सब कुछ आपको ज़बरदस्त बताया है, कौन कितने ओवर डालेगा, कौन कब बैटिंग करेगा, किस नंबर पे आएगा, सब कुछ बातें बताइए। एक बार फिर से वीडियो देख लेना क्योंकि इस मैच में धमाकेदार विनिंग कर लो। और यहाँ पर अगर गाइस बाकी आप सबको पता है मेरी फाइनल टीम आएगी मेरे Telegram चैनल पे, तो जिसने जिसने नहीं ज्वाइन किया फटाक से जाके ज्वाइन कर लो। Fantasy CricBall लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन के साथ साथ कॉमेंट बॉक्स में पिन है। और इस मैच का हमारा गिव अवे क्वेश्चन ये रहने वाला है कि इस मैच में अगर मैं बताऊं गाइस कि वो कौन सी प्लेयर है जो सबसे ज्यादा रन बनाने वाली है, और अगर सेकंड क्वेश्चन में बताऊं तो यहाँ पर मोस्ट विकेट कौन निकाल के देगा, सबसे ज्यादा रन कौन बनाने वाला है और सबसे ज्यादा विकेट कौन निकाल के देने वाला है। ये दोनों क्वेश्चन का आंसर आपको कर देना है और हैशटैग भी लगा देना है यहाँ पर गाइज, आपको हैशटैग लगा देना है यहाँ पर Sydney Thunders women's versus Adelaide Striker women's, S T W versus A D W. तो यहाँ पर दोनों है, दोनों आप यहाँ पर लगा देना गाइज। यहाँ पर लगा बिल्कुल भी हैशटैग लगाना तो बिल्कुल भी नहीं भूलना है, यहाँ पर हैशटैग लगाना तो आपको जरूर से याद रखना है, हैशटैग लगा देना है और दोनों क्वेश्चन का आंसर कर देना। तो गाइज आज के लिए बस इतना ही, हम जल्द मिलेंगे नेक्स्ट मैच के पूरी प्रेडिक्शन के साथ। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर करना नहीं भूलना है, लेकिन सबसे पहले करना है चैनल को सब्सक्राइब और अच्छे अच्छे कॉमेंट करके बताना है वीडियो कैसी लगी। इसके अलावा आप इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हो।